तो documentation प्रोसीजर जो होता है हमारा, ये एक नेशनल सर्वे 2003 से लेके 2012 तक एक नेशनल सर्वे किया गया, जिसके तहत हम लोगों ने कोशिश किया कि हमारे पूरे भारतवर्ष में कितने पांडुलिपि हैं उसके बारे में एक नॉलेज ले। उसके तहत पता चला कि अप्रोक्सीमेटली डेढ़ टू दो करोड़ manuscript अभी भी हमारे पास अवेलेबल है। अभी भी इसका मतलब क्या है कि हज़ार डेढ़ हज़ार साल से कोई ना कोई भारत के ऊपर आक्रमण किया है और शासन भी किया है। नालंदा में कितने किताबें हमारे जला दिए गए, कोई आए ब्रिटिशर्स आए वो manuscript ले गए, लेकिन फिर भी इतने सब जानने के बाद भी हमारी नॉलेज सिस्टम इतनी स्ट्रांग था और हमारी जो पूर्वजों की इतनी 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 इच्छा शक्ति थी और इत, उस नॉलेज सिस्टम को आगे बढ़ाने की उनकी जो प्रक्रिया थी इतनी स्ट्रांग था कि अभी भी हमारे पास डेढ़ से दो करोड़ पांडुलिपियाँ उपलब्ध है। तो पहले उन लोगों को नमन है, उन लोगों ने जो धरोहर हमें प्रदान किया है उस धरोहर को आगे बढ़ाने की प्रक्रिया है और यही नेशनल मिशन फॉर manuscript पीछे बीस साल से यही काम करता आ रहा है। इसी के तहत हम लोगों ने कुछ 52 लाख नंबर ऑफ manuscript की documentation वर्क को कंप्लीट किया है। इस प्रोसेस में, documentation प्रोसेस में क्या होता है कि documentation का मतलब होता है कि एक पांडुलिपि की पुनर्जन्म होना। जैसे आप लोगों को अभी बताया गया कि घरों में ऐसे ही पांडुलिपियां बांध के कपड़े में रखे हुए हैं कहीं पे। अभी आप लोगों ने कुछ दिन पहले सुना होगा कि रामेश्वरम में कुछ एक लाइब्रेरी खुला गया, किसी राजा का था, वो वहाँ पे पच्चीस हज़ार पांडुलिपियाँ मिले। एक अनुमानिक तौर पे वो बोल रहे हैं कि पच्चीस हज़ार था, लेकिन वो जब खोला गया उसमें से एक पन्ना पढ़ने लायक नहीं था। ये ये मेंटालिटी शो कर जिसने लिखा है पांडुलिपि, मतलब किसी ने हस्तलिखित ग्रंथ है जिसने लिखा है, राइट? वो क्यों लिखा था? वो उसने ऐसे बांध के रखने के लिए नहीं लिखा था, उसने इसलिए लिखा था कि उसमें जो नॉलेज है, उसमें जो जो लिख रहा है उसके ऊपर कोई रिसर्च हो, आगे चल के उसके ऊपर कुछ काम हो। लेकिन हमारी थोड़ा क्या है कि ना इंडियन मेंटालिटी में शायद ये डर की वजह से कि कोई ले जाएगा, जैसे जैसे विदेशी आक्रमण होते गए हैं, हमारे पांडुलिपियां विलुप्त हो गए, शायद इसी वजह से हो या और भी कई कारणों की वजह से हो, हमारी ये एक डर रहा कि इसको छुपा के रखा जाए, राइट? हम अब अभी भी घरों में इसको छुपा के बांध के रख के पूजा करते हैं, तो उसके तहत क्या होता है कि पांडुलिपियाँ खराब होती जा रही है। तो वहाँ पे अभी रामेश्वरम की बात कर रहा था, वहाँ पे बीस पच्चीस हज़ार पांडुलिपियाँ ऐसे ही खराब हो गई, कुछ पता ही नहीं चला कि उसमें क्या ज्ञान था। तो उसी ज्ञान को बचाने की प्रक्रिया है documentation. documentation का मतलब है कि एक पांडुलिपि के बारे में डिटेल लिस्टिंग, राइट? ये हमारी मेजर अचीवमेंट्स है, ये हमारी एक वर्क फ्लो है। मैं यहीं पे थोड़ा आप लोगों को बताना चाहूँगा कि manuscript रिसोर्स सेंटर्स, हम लोगों ने ये manuscript resource centre after survey establish करने की कोशिश किया। manuscript रिसोर्स सेंटर क्या होते हैं? जो manuscript जिनके पास अवेलेबल होते हैं, रिसोर्स मतलब जिनके पास अवेलेबल है, वो एक मेजर इंस्टीट्यूट के ऊपर हम डिपेंडेंसी हो जाते हैं कि जैसे कि एशियाटिक सोसाइटी हो गया या कवि कुलगुरु कवि कुलगुरु कालिदास रामटेक हो गया, राजस्थान संस्कृत एकेडमी हो गया, ओरिएंटल इंस्टीट्यूट ऑफ बड़ौदा हो गया, ये सब मेजर इंस्टीट्यूट को हम अपने एमआरसी सेंटर के रूप में एस्टेब्लिश करते हैं। इस तरीके से कुछ डेढ़ सौ के करीब एमआरसी सेंटर अब तक एस्टेब्लिश किए गए। अभी एक्टिवली कुछ 56 नंबर ऑफ एमआरसी सेंटर्स काम कर रहे हैं। और इसी इन इन्हीं एमआरसी सेंटर के नीचे हम क्या करते हैं कि एक तो उन्हीं के पास एमआरसी सेंटर हम उन्हीं को देते हैं कि उन्हीं के पास manuscript अवेलेबल हो या तो उन्हीं के नियर बाय प्रेमिसेस में, मतलब नियर बाय जितने भी रिपोजिटरी है वो रिपोजिटरीज इंडिविजुअल भी हो सकते हैं, पंडित रामदास जी के घर में भी manuscript हो सकता है या किसी लाइब्रेरी में भी manuscript हो सकता है। तो उसी के तहत हम लोगों ने ऐसे 88,000 नंबर ऑफ लिस्टेड रिपोजिटरीज अभी अवेलेबल है, जो हमारी ये 52 लाख नंबर ऑफ manuscript है। इंडिविजुअल एंड इंस्टीट्यूशनल नंबर में ये हमारे पास 88,000 नंबर में है रिपोजिटरीज और 56 नंबर ऑफ एक्टिवली जो हमारे एमआरसी सेंटर्स काम करते हैं। तो उससे पहले सर्वे होता है और डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने सर्वे किया है, अभी भी सर्वे कंप्लीट नहीं हुआ है। आप लोगों को इन्फॉर्मेशन के लिए जो अभी बता रहे थे कि सिंधी समाज में उत्तर प्रदेश में काम करने के लिए सर आप इच्छुक हैं, तो अभी भी सर अप्रोक्सीमेटली साढ़े तीन सौ के करीब डिस्ट्रिक्ट बचे हुए हैं जहाँ पे सर्वे नहीं हुआ है, manuscript सर्वे नहीं हुआ है कि manuscript है या नहीं है उस डिस्ट्रिक्ट में। तो इस इसके तहत मैं अपनी एडमिन से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि थोड़ा ध्यान दिया जाए कि अब हम सिंधी manuscripts को रेक्टिफाई करें और उसके ऊपर कुछ काम करना शुरू करें। ये एक अच्छा इनिशिएटिव रहेगा। और सिंधी तो हमारे जनगण मन में भी आता है, तो इसीलिए हम इसके ऊपर ज़रूर काम करना चाहिए। तो इसी के तहत हम लोग ये manuscript रिपोजिटरी का काम यही होता है कि manuscript का एक डिटेल लिस्टिंग बनाना। फिर डिटेल लिस्टिंग बनने के बाद उसका documentation प्रोसेस होता है। documentation में कुछ forty seven to fifty two number of detail होता है। documentation मतलब एक चीज़ की कैटलॉग बनाना, एक manuscript की कैटलॉग बनाना। ये एक ऑनलाइन कैटलॉग सिस्टम है जो आप लोग मोबाइल से भी सर्च कर सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ culture की तरफ से ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, मतलब कोई इसमें कोई एंट्री के लिए कोई चार्जेस नहीं रखा गया है, ना कोई लॉगिन रखा गया है क्रेडेंशियल। ये आप लोग कभी भी ऑनलाइन इसको सर्च कर सकते हैं। अभी अगर आप एन एम एम विजिट करेंगे इसके बाद शायद, तो उसके में आपको थोड़ी बहुत और नॉलेज हो जाएगी। एक documentation में ये वर्क फ्लो हक सर ने भी दिखाया हुआ है। documentation अगर अच्छे कंडीशन में है, manuscript आपको एक अच्छे कंडीशन में मिल गया, तो वो कंडीशन को हम डायरेक्टली डिजिटाइज करते हैं और उसको ऑनलाइन इंटीग्रेटेशन करते हैं। किसके साथ? हमारी जो वेब पोर्टल है इसी मेटा डाटा के साथ डिजिटाइज कॉपी को इंटीग्रेट करके पब्लिक एक्सेस में डालते हैं, ताकि क्या है कि कोई विदेश में भी बैठा हुआ स्कॉलर अगर काम करना चाहे तो manuscript पे ऊपर काम कर पाए, ना कि वो उसके लिए इतना दूर आना पड़े। ऐसे भी कोई स्कॉलर हैं, कोई गाँव में है, मान लीजिए उसके पास कोई पांडुलिपि नहीं है लेकिन वो पांडुलिपि के ऊपर रिसर्च करना चाहता है, बहुत दूर है और गरीब है बेचारा, लेकिन वो काम करना चाहता है, काम नहीं कर पाता है, उन सब के लिए देख के ये ऑनलाइन एक्सेस देने की कोशिश की गई मिनिस्ट्री ऑफ culture की तरफ से। प्लीज़ नेक्स्ट।
ये documentation में क्या, documentation मतलब है कि एक डिटेल लिस्टिंग ऑफ manuscript. उसके manuscript, इसका बहुत सारे नाम है। manuscript आप लोगों ने अभी सुना कि किसको manuscript कहते हैं। एक तो पिचहत्तर साल पहले होनी चाहिए और उसमें कोई एक ऐसे literature या साइंस या मैथमेटिक्स या ऐसे कुछ सब्जेक्ट हो जिसके ऊपर रिसर्च हो सकता है जो हमारी कल्चरल वैल्यूज़ को बताता हो, हमारी एजुकेशन सिस्टम को डेवलप करने में हेल्प करे, ऐसे कोई सिस्टम हो जिसको हम manuscript के तहत ले सकते हैं। और कुछ ऐसे अभी मेजर इश्यूज आए हैं कि हम मैप वगैरह को ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, पुराने मैप वगैरह को, तो उसके ऊपर ऑलरेडी एएसआई वगैरह उसके ऊपर अपना मोनोपोली लेके बैठे हुए हैं, तो उन लोगों के डिपार्टमेंट में आ जाता है कि मैप वगैरह वो सब देखते हैं। लेकिन वो मेजर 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 में हम सिर्फ manuscript इसी को लेते हैं जो हमारी नॉलेज सिस्टम से बेस है, उसी को हम manuscript के तहत लेते हैं, या किसी भी मटेरियल पे हो सकता है। बहुत सारे मटेरियल आप लोगों को अभी दिखाया गया। एमआरसी सेंटर मैंने आपको बताया, एमआरसी सेंटर जो हमारे पहला है एक प्रोसेस है। मैं अभी एक ऑनलाइन प्रोसीजर भी आपको दिखाऊंगा कि हमारी ऑनलाइन कैटलॉगिंग सिस्टम में क्या-क्या होता है। वो उसमें एक पहला पॉइंट आता है manuscript resource centre. Manuscript resource centre मतलब जिसके पास manuscript अवेलेबल है, या तो उनके पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है कि उनके नियर बाय प्रेमिसेस में कितने manuscripts अवेलेबल हैं, right. The next is institute and repository. Institute and repository, एक इंस्टीट्यूट और रिपोजिटरी वो हिमसेल्फ एक manuscript रिसोर्स सेंटर भी हो सकता है। जैसे एनएमएम का ब्रांच हुआ, मेन ब्रांच हुआ, क्या हुआ, MRC centre, manuscript resource centre, और उनके अंडर काम करते हैं manuscript repository centres. Record number, record number ये एक ऑटोमेटिकली जनरेट होता है। ये जब आप एक ऑनलाइन प्रोसेस देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये एक ऑटोमेटिकली जनरेट होता है। ये रिपोजिटरी के अंदर ही जाके ऑटोमेटिकली जनरेट होता है जब हम एक एक manuscript को लिस्टिंग करना शुरू करते हैं। बंडल नंबर, बंडल नंबर यहाँ पे हम थोड़ा इस तरीके से लेते हैं कि एक, एक बंडल में एक से ज़्यादा, एक से अधिक पांडुलिपि अगर एक जगह बांध के रखा गया है, बंडल मतलब बांधना, राइट। अगर एक से अधिक manuscript एक जगह बांध के रखा गया है तो हम उसको बंडल नंबर कहते हैं। मान लीजिए हम एक, एक रिपोजिटरी में गए हैं और वो एक लाइब्रेरी है, तो ऑब्वियसली आप लोगों ने लाइब्रेरी या कोई ऐसे एस्टेब्लिश्ड रिपोजिटरी के में जाएंगे तो ऑलरेडी वो क्या करते हैं कि ना उनका एक एक्सेशन नंबर या बंडल नंबर दे के रखे होंगे। मान लीजिए कि एक रैक है, एक रैक में पचास बंडल रखे हुए हैं, तो उस बंडल को one two three four five six seven number ऐसे करके दे के रखे हुए होंगे। उसको अगर ऐसे रखा हुआ है तो हमें वहाँ पे कोई छेड़खानी नहीं करना है। जो बंडल नंबर वहाँ पे मेंशन है हम अपनी कैटलॉगिंग सिस्टम में उसी बंडल नंबर को मेंशन करेंगे। अगर वहाँ पे बंडल नंबर अवेलेबल नहीं है तो क्या करते हैं, अब हम जैसे मैं गया, मैं जिस बंडल पे पहले काम करने वाला हूँ उसी को बंडल नंबर वन ऑब्वियसली दूंगा, राइट। तो उसी के अंदर बंडल नंबर वन के अंदर then manuscript, एक बंडल के अंदर एक से अधिक manuscript हो सकते हैं, तो बंडल नंबर वन के अंदर आ जाएगा फिर manuscript नंबर। मतलब बंडल नंबर वन में अगर पाँच manuscript है तो उस पाँच में भी अगर नंबरिंग नहीं है तो मैं दूंगा वन टू थ्री फोर फाइव, जिस जिस manuscript को मैं हाथ में लूँगा पहले लूँगा। ये ये हमारी एक, एक मेथोडोलॉजी है जिसको हम फॉलो करते हैं। अगर ऑलरेडी manuscript में एक्सेशन नंबर और बंडल में बंडल नंबर डाला हुआ है तो हम उसी को फॉलो करेंगे, अगर नहीं है तो हम अपना इंडिविजुअल उसमें देना शुरू करेंगे और जो देंगे उसी को कंटिन्यूस फ्लो में हम आगे बढ़ाते जाएंगे जितने भी manuscript अवेलेबल हैं। उसके बाद आता है date of data collection. Date of data collection इसलिए ज़रूरी हो जाती है कि आने वाले पचास साल सौ साल बाद जब पता कोई करेगा कि इस डॉक्यूमेंट के ऊपर आज, ऐसे तो ज़रूरी नहीं है कि बावन लाख manuscript आज डॉक्यूमेंट हो गया तो हर कोई आज देख रहा है, कोई पचास साल बाद किसी manuscript के ऊपर रिसर्च करेगा तो उसको पता चलेगा कि इस डेट में हम मैंने आज गया था, वो ये डॉक्टर शिशिर गए थे, वहाँ पर गए और एक manuscript को डॉक्यूमेंट किया था। ऐसे इस पर्पज़ के लिए इसको बनाया गया कि date of data collection, data means इस manuscript की documentation प्रोसीजर जब हुआ था। Then title of the text, ये एक मेजर पार्ट है। टाइटल ऑफ द टेक्स्ट, एक तो इसकी अवेलेबिलिटी और ये क्या होता है, और इसमें एक यूनिवर्सल यूनिफॉर्मिटी के लिए हम लोगों ने बनाया है कि इसको रोमन डायक्रिटिक, रोमन डायक्रिटिक में यूज किया जाए। रोमन डायक्रिटिक में इसलिए किया गया है कि एक यूनिवर्सल, जैसे कि रा, रामायण लिखा हुआ है, एक उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, रामायण लिखा हुआ है, कोई फॉरेन स्कॉलर है, मान लीजिए उसको नहीं आता है तो वो रामायण भी पढ़ सकता है, वो कुछ भी स्पेल आउट कर सकता है। इसीलिए एक यूनिफॉर्मिटी के लिए हमने उसको डायक्रिटिक मार्क यूज करना शुरू किया, या तो देवनागरी में दे, देना है, हम उसको देवनागरी में भी भरते हैं। और और ये हमारे मोस्टली जैसे अभी सर ने बताया कि हमारे seventy percent and above manuscript Sanskrit के ही हैं, उसके बाद हमारे जो पाली प्राकृत के हैं, फिर जो उर्दू अरबिक पर्शियन के manuscripts अवेलेबल होते हैं, राइट। तो ये हमारे जो title of the text available कहाँ होता है? टाइटल ऑफ द टेक्स्ट हमारी कोलोफोन, कोलोफोन होता है पुष्पिका, राइट। पुष्पिका अवेलेबल कहाँ होता है? In the beginning of the manuscript और the end of the manuscript. या बिगिनिंग में हमारे पास ये होता है कि हमने लिखा हुआ है कि इदम पुस्तकम प्रारभ्यते, ऐसे करके संस्कृत के manuscript में मोस्टली मिला मिल मिल जाएगा कि इदम ऑथर ने अपना नाम भी लिखा है, पुष्पिका में बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, आगे चल के हमें पता करेगा। अभी टाइटल ऑफ द टेक्स्ट में देखते हैं। तो वहाँ पे हमने टाइटल का नाम मिल गया, टाइटल टाइटल हमें पहले भी मिल सकता है, पहले पन्ने में भी मिल सकता है, आखिरी पन्ने में भी मिल सकता है। ऐसे भी हो सकता है कि कहीं अवेलेबल ना हो, एक पूरे manuscript के पूरा पढ़ने के बाद भी आपको टाइटल मिले ही नहीं। कैसे? मान लीजिए कि उसके manuscript का पहला दो फोलियो मिसिंग है, किसी कारण बस दो फोलियो नहीं है, तो क्या करोगे, वहाँ पे टाइटल आपको मिलेगा नहीं। तब आपको एक नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगा। जब आप पूरे तरीके से manuscript को पढ़ोगे तभी आपको पता चलेगा। उसी के लिए आपको चाहिए कि आप एक प्रॉपर नॉलेज सिस्टम के थ्रू manuscript की documentation कर रहे हैं। आपके पास कोई टाइटल नहीं है, कोई ऑथर का नाम नहीं मिला, कुछ भी नहीं मिला, लेकिन फिर भी आप एक manuscript की का documentation कैसे करेंगे? ये एक प्रोसीजर होगा कि उससे पहले हमारी जो मैनुस्क्रिप्टोलॉजी एंड पैलियोग्राफी का कोर्स होता है, इसी चीज़ का ट्रेनिंग दी जाती है। प्रॉपर 21 डेज की एक ट्रेनिंग ट्रेनिंग होती है कि आपको स्क्रिप्ट नॉलेज होनी चाहिए। और आप जिस रीजन में जाओ, एटलीस्ट उस रीजन में, जिस रीजन में भी आप जाके पूरे भारतवर्ष में काम करो, क्योंकि पूरे भारत में काम होता है नेशनल मिशन फॉर manuscript का, तो आप जहाँ पे भी जाओ वहाँ पे जाके उस रीजन में काम करने के लिए आपके पास उस रीजन का नॉलेज होना चाहिए, उस रीजन के स्क्रिप्ट एंड वो जो लैंग्वेज है उसकी नॉलेज होना चाहिए। तो उसी के तहत आप उसको पढ़ोगे और आपके पास ऑलरेडी एक बेस है, एक M A P H D student ही हम मिनिमम इसके लिए लेते हैं जो भी हमारे सर्वे या documentation करने के लिए जाते हैं, ताकि M A P H D level में क्या होता है कि उनको एक सब्जेक्ट नॉलेज आ जाता है। उससे नीचे आप लोगों को भी खुद पता होगा कि उससे पहले ग्रेजुएशन लेवल में इतना नॉलेज नहीं होता है कि हमारे पास कि हमें एक हम पता सक बता सके कि ये बौधायन श्रौत सूत्र है या क्या है। एक एक नॉर्मल सी विवाह पद्धति होगा, हमें पता ही नहीं होगा कि वो ज्योतिष में जाएगा कि कर्मकांड में जाएगा, राइट। तो हम इसी तरीके से उसको जस्टिफाई करने के लिए हम लोगों ने कोशिश किया है कि एक M A P H D student जिसके पास प्रॉपर नॉलेज है, जो थोड़ा पढ़ पाए और जस्टिफाई कर पाए कि उसको टाइटल को प्रॉपर तरीके से दे पाए। और एक manuscript में, एक ही manuscript में दो तीन टाइटल भी मिल सकते हैं आपको। हाँ, ये भी एक manuscript की documentation का एक माइन्यूट प्रोसीजर है कि एक manuscript में दो तीन टाइटल भी मिल सकते हैं। देन आता है एक ऑथर। ऑथर ऑथर और स्क्राइब दो चीज़ आते हैं, ये दोनों एक जैसे ही होते हैं। Author may not be a scribe और scribe may not be a author. यहाँ पे एक सीधी सीधी भाषा में समझने के लिए वेद व्यास और गणेश जी, वेद व्यास हो गए ऑथर, गणेश जी हो गए स्क्राइब, राइट। मतलब लिखने वाला होता है स्क्राइब, जो लिखा है। मेरा हैंडराइटिंग खराब है लेकिन मेरे पास आइडिया है, तो मैं कोशिश क्या करूँगा, मैं पर दिखाऊंगा कि आप लोगों को कि मेरे हैंडराइटिंग, परफेक्ट हैंडराइटिंग के लिए मैं किसी और को हायर करूँगा। तो यही एक प्रोसीजर में ऑथर का नाम भी, इंडियन ऑथर और इंडियन स्क्राइब थोड़े ना साई टाइप के होते थे। आप लोग मोस्टली manuscript में ये दिखा गया है, ऑथर अपना नाम कहीं पे मेंशन नहीं करता है। वो क्या करता है कि ना, रामदास से पुत्र, अमुक गुरु का नाम ले लिया उसका शिष्य, तो उससे फिर आपको पता करना पड़ेगा कि अगेन सेम आपको नॉलेज सिस्टम, एक प्रॉपर नॉलेज सिस्टम के तरीके से जाना पड़ेगा कि आपको होना चाहिए कि इस टाइम पीरियड में इस गुरु के कितने शिष्य थे और उनके शिष्य में ये किसने लिखा है, इसको आपको जस्टिफाई करके निकालना पड़ेगा। ये एक बहुत लॉन्ग टर्म प्रोसीजर है। ऐसे ही बीस साल में एनएमएम ने जो बावन लाख काम किया है ऐसे ही किया है, वो बहुत लंबा प्रोसीजर है। तकरीबन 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 चार पाँच हज़ार लोगों ने मिलके इतना काम किया है। ये यहाँ पे एक हेडक्वार्टर है, आपको कुछ बीस पच्चीस अट्ठाईस लोग मिलेंगे, लेकिन पूरे भारत वर्ष में ग्रास रूट लेवल में इसी तरीके से काम होता है। अब जैसे आप लोग एसोसिएटेड होंगे इसके साथ तो आपको पता चलेगा कि इस फील्ड में कितना काम है और एक जो अपॉर्चुनिटी अभी अक्सर ने आपको बताया कि यहाँ पे कितनी कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस फील्ड में काम करने के लिए, वो भी आप लोगों को धीरे धीरे समझ आएगा। ऑथर का नाम आप लोगों को ऐसे ही मिल सकता है, अगेन वही बिगिनिंग ऑफ the manuscript और the end of the manuscript में आप लोगों को मिलेगा। देन नेक्स्ट आता है कमेंट्री पार्ट। manuscript में कमेंट्री अवेलेबल होता है, manuscript में कमेंट्री अवेलेबल होता है। यहाँ पे थोड़ा डिस्प्ले नहीं है, नहीं तो मान लीजिए कि एक manuscript अभी आप लोगों ने देखा, हक सर ने एक पा, पाम लीफ manuscript दिखाया, राइट, पाम लीफ या पेपर पेपर manuscript हो, एक एक ऐसे manuscript है और मान लीजिए कि मेरे बाबूजी ने लिखा था या मेरे दादाजी ने लिखा था वो manuscript को, और मैं निकल गया, थोड़ा बहुत पंडित निकल गया, तो मैं क्या किया कि उसी manuscript के ऊपर कुछ कमेंट्री करना चाहा, तो मैं क्या किया, उसके में जो गैप स्पेस है ऊपर एक इतना पोर्शन में मिडिल में लिखा हुआ है, चारों तरफ को दिया हुआ है, स्पेस छोड़ा हुआ है, तो कमेंटेटर जो manuscript में काम किया गया है, मोस्टली manuscript जो मिला है, तो वो क्या किया है कि उसी बॉर्डर लाइन को यूज किया है। पर्टिकुलर किसी श्लोक के ऊपर कुछ काम करना है तो उसी बॉर्डर लाइन के ऊपर काम किया है मोस्टली। नाइदर ऐसे भी हुआ है कि manuscript के आखिरी में जाके कुछ फोलियोज जोड़ के उसने अपने काम करके उसके साथ कमेंट्री अवेलेबल हुआ है। अगर ऐसे आपको मिलता है तो उसको कमेंट्री पार्ट को हम येस करते हैं, फिर उसके कमेंट्री एंड कमेंटेटर का नाम, कमेंटेटर का स्क्रिप्ट, टाइटल, ऑथर डिटेल वगैरह उसमें हम जो ऑनलाइन पोर्टफोलियो में जाएंगे उसमें देखेंगे कि कैसे डिटेल लिस्टिंग में होता है। देन नेक्स्ट आता है वही सेम अगेन कमेंटेटर का नाम वगैरह उसमें मेंशन हो जाएगा। ऑथर स्क्राइब अलग हो गए, अब कमेंटेटर भी अलग एक पार्ट है, हाँ? उसे अगर कमेंटेटर किया है और उसने अपना नाम मेंशन किया है तो हम उसको मेंशन करवाते हैं। देन आता है लैंग्वेज। लैंग्वेज और जो जो भी भाषा में हमारी manuscript लिखी गई है, मोस्टली हमारी manuscript किस में है, संस्कृत में है, मोस्टली इंडियन manuscript संस्कृत में। इंडिक ओरिजिन जितने भी manuscript, खाली india में नहीं, india में अवेलेबल नहीं, india से बाहर भी जितने manuscript गए हैं मोस्टली संस्कृत या पाली या प्राकृत, और देन जो रिमेन बच गए हैं हमारे उर्दू, अरबिक, पर्शियन के manuscript हैं, राइट।
स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट हमारे पास कुछ बासठ से चौंसठ प्रकार की स्क्रिप्ट है हमारे पास अवेलेबल है। मोस्टली हमारे पास शारदा ग्रंथ जो रेयर manuscript में काउंट होते हैं, शारदा ग्रंथ, ग्रंथ, ओडिया, नेवारी, नंदनागरी, खरोष्टी, ऐसे हमारे पास रेयर, रेयर कलेक्शन में इन्हीं मानुस, इन्हीं स्क्रिप्ट्स के ऊपर बहुत बेहतरीन बेहतरीन manuscript अवेलेबल है। और कुछ ऐसे लैंग्वेजेस भी हैं हमारे पास जैसे गुजराती, ओडिया, बंगाली, इन लोगों का क्या है कि उनका अपना लैंग्वेज भी है और उनका स्क्रिप्ट भी है, तो उनके manuscript थोड़ा और भी रेयरिटी में काउंटेबल हो जाती है, राइट। स्क्राइब के बारे में आपको बताया। Subject, again subject knowledge same procedure है। सब्जेक्ट नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए, अगर आपको टाइटल नहीं मिला, मैं जो पहले ही बताया आपको कि किसी manuscript का टाइटल मिला ही नहीं तो आप उसको कैसे करोगे, पूरा पढ़ोगे तभी आपको पता चलेगा कि ये रामायण है या महाभारत है या क्या है। तभी जब तक आप नहीं पढ़ोगे तब तक आपको सब्जेक्ट के बारे में पता नहीं होगा। हाँ, सब्जेक्ट अगर सीधा सीधा मान लीजिए कि वही विवाह पद्धति लिखा हुआ है और धर्मशास्त्र का ग्रंथ है, तो आप उसको विवाह पद्धति को धर्मशास्त्र संस्कार के अंदर, विवाह के अंदर डाल सकते हैं, सब्जेक्ट एक दे सकते हैं। और उसमें भी हम डेप्थ यूज करते हैं, जब आप ऑनलाइन प्रोसेस में देखेंगे उसमें एक डेप्थ होता है हमारे पास। जैसे मेन सब्जेक्ट हो गया धर्मशास्त्र, तो धर्मशास्त्र के अंदर जैसे म-, बहुत सारे एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, फिर उसके भी डेप्थ आ जाते हैं, कुछ थ्री फोर फाइव अब डेप्थ हैं। जब आप थोड़े डिटेल में जाएंगे तो आप लोग उसको देखेंगे। देन आता है फोलियो। फोलियो आप लोगों को पता है, one one folio has two pages, right, recto and verso, right. पता है आप लोगों को फोलियो कैसे होता है ना? आप एक पेपर उठाइए, एक पेज, पेज दिखाइए, ये एक फोलियो हुआ, एक पेज एक फोलियो हुआ, उसका एक साइड हुआ एक पेज, दूसरा साइड हुआ दूसरा पेज। एक फोलियो का दो पेज होता है, एक होता है रेक्टो, एक होता है वर्सो। तो फोलियोज हम manuscript में कैसे काउंट करते हैं? manuscript में बैंक, ब्लैंक फोलियो भी अवेलेबल होता है। मान लीजिए कि किसी ने manuscript लिखा है, manuscript लिखा है और उसने क्या किया है कि जैसे हम लिखते हैं, अभी भी नोटबुक लिखते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि पहले दो तीन फोलियो छोड़ देते हैं, इसलिए छोड़ देते हैं कि कभी कहीं पानी वानी गिर जाए तो कहीं ख़राब ना हो, इसलिए दो तीन फोलियोज ब्लैंक फोलियो छाड़ देते, छोड़ देते हैं। लेकिन हम यहाँ पे क्या करते हैं कि ब्लैंक फोलियोज को भी हम काउंट में लेते हैं, ब्लैंक फोलियोज भी हम काउंट में लेते हैं। तो मतलब manuscript आपके हाथ में आया तो पूरे टोटल नंबर ऑफ फोलियोज को आपको काउंट करना है और उसकी डिटेल लिस्टिंग आपको लिखनी है। मान लीजिए कि सौ फोलियो तो सौ फोलियो आपको लिखना पड़ेगा, और फोलियो जो होता है तो ऑटोमेटिकली पेजेस उसकी डबल हो जाती है, राइट। और एक size of manuscript, size of manuscript एक लेंथ, विड्थ एंड हाइट के हिसाब से मानते हैं। अभी कंजर्वेशन में डॉक्टर कीर्ति आपको उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में बताएंगे। और सेंटीमीटर में नापते हैं, एक जैसे किताब है उसको आप अगर सेंटीमीटर में नापोगे तो जैसे मान नापोगे उसी तरीके से manuscript की होती है। थोड़ा डिटेल में अभी कीर्ति जी आपको बताएंगे।
मटेरियल, मटेरियल में हमारे पास अभी है, दिखाया गया है कि हमारे पास क्या-क्या मटेरियल है और इस मटेरियल को हम मेंशन कराते हैं। मटेरियल में हमारे पास अगर कोई अननोन मटेरियल भी आ जाए तो हम उस manuscript को रेयरिटी में ले लेते हैं। ये तो एक लिस्टेड मटेरियल लिस्ट है हमारे पास। इसके अलावा भी हमारे पास कोई अगर मटेरियल मिलेगा तो हम उसको रेयरिटी में लेंगे। जब रेयरिटी की क्राइटेरिया आएगी तो हम, हमने वहाँ पे एक ऐसे क्राइटेरिया दे रखा है। इलुस्ट्रेशन आप लोगों को पता है, इलुस्ट्रेशन सीधा सीधा सिंपल भाषा में चित्र, जिसमें चित्र है वो इलुस्ट्रेटेड है, जिसमें चित्र नहीं है वो नॉन इलुस्ट्रेटेड manuscript है। अगर इलुस्ट्रेशन, इलुस्ट्रेशन में भी फॉर्मेट, फॉर्मेट बनाया गया है, डायग्राम हो सकता है, टेबुलर हो सकता है, स्केच हो सकता है, और इन सब चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं कि काउंट करते हैं और मेंशन करते हैं। और अगर थोड़ा ज़्यादा डिटेल में कोई लिखता है, कोई बहुत अच्छा जो कैटलॉगर मिल जाता है या सर्वेयर या डॉक्यूमेंटर जो भी हम बोलते हैं, हिंदी में हम उसको पांडुलिपि मित्र भी बोलते हैं, वो क्या करता है, अगर बहुत अच्छा मिल गया हमें, अच्छा मिल जाता है तो वो पूरा डिटेल में लिखता है उसके बारे में, मान, उसके इलुस्ट्रेशन के बारे में डिटेल में लिखता है। फिर स्टेटस, manuscript स्टेटस हम मेंशन करते हैं। इस बीच में एक दो चीज़ और जानबूझ के मिस किया क्योंकि स्टेटस से दो तीन चीज़ें और रिलेट हो जाती है। Complete, incomplete manuscript, missing folios. Missing folios मतलब मान लीजिए कि एक से दस, एक से मतलब आपको कुछ चालीस फोलियो मिले, चालीस फोलियो के एक manuscript मिला, तो चालीस फोलियो के manuscript में एक से दस तक आपने सीरियल नंबर में देखा कि सही है, दस से बीस अवेलेबल ही नहीं है, तो आप क्या करोगे? हो सकता है ना कि कीड़े खा गए, हमारे पास कंजर्वेशन मटेरियल के लिए आते हैं manuscript के बीच में दस पंद्रह फोलियो मिसिंग ही है और बिल्कुल पढ़ा ही नहीं जा रहा है, या तो कुछ ऐसे ही किसी ने बाइंड अप करते टाइम दो तीन फोलियो ऐसे ही कहीं पे मिस हो गया है। वो हो सकता है कि स्टार्टिंग में भी हो, आखिरी में भी हो, कहीं पे भी मिल सकता है और बीच में, बीच में से भी गायब हो सकता है। अगर ऐसे मिलता है तो हम उसको काउंट कर सकते, काउंट करके मेंशन करते हैं। स्टार्टिंग में है, आखिरी तक है तो आपको पता चलेगा कि फोलियोज कितना है, कितना था। अगर पेजिनेशन उसने नहीं किया है, मान लीजिए कि manuscript की पेजिनेशन नहीं हुआ है, तो आप पर्टिकुलर नहीं हो सकते कि कितने फोलियोज मिसिंग है, पर्टिकुलर कोई भी नहीं हो सकता। हाँ, अगर बीच से गायब है तो आप पर्टिकुलर हो सकते हो कि हाँ भाई दस फोलियोज मिसिंग है कि पंद्रह फोलियोज। अगर सिर्फ पेजिनेशन अवेलेबल है manuscript की, अगर पेजिनेशन अवेलेबल है, पेजिनेशन नहीं है तो आप एक, एक अनन्यमसली लिखोगे कि yes missing portion is available, कितने मिसिंग हो सकते हैं manuscript में, राइट। स्टेटस अगर मिसिंग पोर्शन अवेलेबल है तो वो manuscript ऑटोमेटिकली इनकम्प्लीट हो गया, राइट। अगर मिसिंग नहीं है, पूरा वन, फोलियो नंबर वन से फोलियो नंबर लास्ट तक ओम नमो भगवते से शुरू हुआ है और इतिश्री से ख़त्म हुआ है, तो आप समझ जाइए, और बीच में कोई मिसिंग नहीं हुआ है तो वो कंप्लीट manuscript है, उसको हम कंप्लीट फॉर्म में लिखते हैं। उसके लिए आई एंड सी यूज करते हैं, incomplete, I for incomplete, C for complete.
मिसिंग पोर्शन यही था। Number of line पर पेजेस, हम ये manuscript की नंबर ऑफ लाइन एक इंडियन मेथोडोलॉजी है। आप लोग भी आज भी कोई नोट लिखते होंगे, ये एक खाली इंडियन नहीं है, हर जगह की है कि मैं कोई अगर कुछ लिख रहा हूँ, अपनी डायरी भी मेंटेन करता हूँ, तो कोशिश करता हूँ कि हर पेज में एक ही मेथड यूज करूँ। इस पेज में मैंने सात लाइन लिखा है तो अगले पेज में भी ओबियसली मैं सात ही लाइन लिखता हूँ। लेकिन ऐसे भी होता है जैसे कमेंट्री अवेलेबल हो गया तो सात से दस भी हो जाएगा अगर किसी ने कमेंट्री किया। ऐसे भी होता है कि मान लीजिए कि आखिरी का पन्ना है, दो ही दो ही लाइन में उसका खत्म हो रहा है, तो ज़बरदस्ती के थोड़े ना सात लाइन लिखेगा। तो हो सकता है कि आखिरी में पहले ऐसे थोड़े हो सकता है, लेकिन मोस्टली आपको नंबर हर फोलियो में पेजेस पर लाइन, लाइन पर पेजेस आपको कांस्टेंट मिलेंगे। तो उसको काउंट करना है रैंडमली, हम पूरे manuscript में एक काउंट करते हैं और उसको मेंशन कराते हैं। Then condition, condition में आप लोगों को ये कंजर्वेशन में अभी अगेन बताएंगे कीर्ति मैम आपको कि कंजर्वेशन में आप लोगों को कैसे जस्टिफाई करना है कि कौन सी कंडीशन में, और कंडीशन से एक डॉक्यूमेंटर की कंडीशन रिपोर्ट से ही वहाँ पे हमारी कंजर्वेशन यूनिट एक्टिवेट हो जाती है। कंजर्वेशन यूनिट के पास वो इन्फॉर्मेशन आता है कि ये manuscript वहाँ पे इस कंडीशन में है और उसको प्रॉपर तरीके से किस तरीके कंजर्वेशन दो प्रकार की होंगे, वो सब डिटेल में आपको अभी बताएंगे Kirti ma'am. Date of manuscript, date of manuscript again वही बिगिनिंग ऑफ the manuscript या एंडिंग ऑफ the manuscript या कहीं सेंटर पे भी अवेलेबल हो सकता है। ऐसे भी हो सकता है कि कहीं पे डेट अवेलेबल ना भी हो, ऐसे भी manuscript है कहीं डेट पे अवेलेबल हो manuscript ना हो। और थोड़े ट्रिकी होते हैं हमारे जो बहुत सारे बहुत बड़े बड़े ज्ञानी रहे हैं, तो उन लोगों ने ऐसे भी लिखा होगा कृष्ण दशे कृष्ण पक्षे चतुर्दश्याम शुभ पुण्य तिथो इदम पुस्तकम संपूर्णम, ऐसे करके लिख दिया होगा। और कोई ऐसे एक दे दिया होगा, कुछ इंडिकेशन दे दिया होगा, अग्नि वायु इन सब का भी तत्व दे के भी वो संबत वगैरह लिखते हैं। तो उस तरीके से फिर अगेन आपको एक नॉलेज सिस्टम के तहत जाना पड़ेगा और आपको प्रॉपर नॉलेज होगा तभी जाके आप एक डेट ऑफ manuscript जस्टिफाई कर पाएंगे। डेट ऑफ manuscript मतलब जिस डेट में manuscript लिखा गया था या कंप्लीट किया गया था, राइट। एक हो सकता है उसमें दो डेट मिले, इस डेट में शुरू हुआ और उस डेट में ख़त्म हुआ, दोनों डेट आपको मिल सकते हैं एक एक manuscript में। बिगिनिंग लाइन एक ये एक फॉर्मेट है हमारा कि हम लोग इंडियन फॉर्मेट है, हम कोई भी चीज़ शुरू करते हैं भगवान के नाम लेके शुरू करते हैं। तो हम मोस्टली manuscript संस्कृत manuscript को अगर ले तो हमने ऐसे ही शुरू देखा है कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय इति ग्रंथम प्रारभ्यते, ऐसे करके लिखा होगा या ऐसे ही कुछ लिखा होगा। ये एक फॉर्मेट है, इसको हमने 2022 तक अडॉप्ट किया। उससे क्या क्या हुआ कि थोड़ा ना डुप्लीकेसी बना, क्योंकि यही लिख के थोड़ा छोड़ देगा। हम ये documentation प्रोसेस को या कैटलॉगिंग सिस्टम को बनाने का मकसद ही यही है कि स्कॉलर के पास एक manuscript की ऑथेंटिकेट एंड डिटेल डिस्क्रिप्शन पहुंचे, राइट। अगर इसी में अगर गड़बड़ होगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसीलिए हमने क्या किया कि उसके बाद जो कंटेंट लाइन है, इस ये नमो भगवते तो सबके में होता है, इसके बाद जो कंटेंट लाइन है उसको भी मेंशन करवाए।
उसके बाद उसके बाद क्या हुआ कि उसी में, उसी डिटेल लिस्टिंग के साथ हमने कोशिश किया कि हमने बिगिनिंग लाइन में जो भी मेन प्रोसीजर है, मेन कंटेंट है, उसी को हम लोग आगे फॉलोअप ले और उसी को मेंशन कराए। एंडिंग लाइन सेम हमारी इंडियन manuscript में इति श्री इदम पुस्तकम समाप्तम ऐसे करके लिखा हुआ होता है। अपने गीता रामायण वगैरह बहुत सारे ग्रंथ ऐसे दिखे होंगे। तो इसी प्रोसेस में हमने फिर इसी को भी किया कि अगेन वही इति श्री से पहले जो कंटेंट लाइन है हम उसको मेंशन करवाते हैं। इसके बाद एक हमारा उस इसी documentation प्रोसीजर को ऑथेंटिकेट करने के लिए हमने एक और थोड़ा स्टेप आगे बढ़ाया। ये 2022 से ये एक इनिशिएशन किया गया। इसमें क्या किया हमने कि ना, एक तो ये मेटा डाटा हार्ड कॉपी में पहले बनता है। आप अगर एक सर्वेयर कहीं गया है, किसी गांव गांव में गया है, वहाँ पे तो इंटरनेट की अवेलेबिलिटी, हम 5G बोलते हैं लेकिन अवेलेबल नहीं है, delhi में भी नहीं चलता है। तो वो गांव में गया है तो ऑब्वियसली उसके पास नेटवर्क की कमी होगी, तो वहाँ से वो एक हार्ड कॉपी बना के लाता है, उसको हम बोलते हैं meta data sheet. Meta data sheet को वो लाता है, वो हमारी एम आर सी सेंटर में आके क्या करता है, उसको अपलोड करता है। हमारी जो वेब पोर्टल है पांडुलिपि पोर्टल, उसी में अपलोड करता है। उसी अपलोड प्रोसीजर को हम करते बोलते हैं documentation प्रोसीजर। उसमें क्या है कि उसमें हम क्या करते हैं, उसी मेटा डाटा की फास्ट कॉपी लेते हैं, मेटा डाटा को फास्ट इमेज की तरीके से लेते हैं, और जो manuscript है उसकी पहला फोलियो, पहला कंटेंट फोलियो की front page and back page, और जो आखिरी कंटेंट फोलियो है उसकी फ्रंट और बैक पेज को अपलोड करते हैं। देन नेक्स्ट हमारा एक आता है कोलोफोन। अगर कोलोफोन अवेलेबल है, कोलोफोन मतलब पुष्पिका। कोलोफोन में क्या क्या है, कोलोफोन में आपको टाइटल मिल सकता है, टेक्स्ट का डिटेल मिल सकता है, ऑथर का नाम मिल सकता है, और उसमें कोई राजा का सिंबल मिल सकता है। मान लीजिए कोई राजा ने किसी दूसरे राजा को गिफ्ट किया है, किसी लाइब्रेरी को गिफ्ट किया है, तो उसका स्टाम्प वगैरह मिल सकता है। बहुत सारी चीज़ें कोलोफोन में। एक कोलोफोन मतलब एक जिस्ट, पुष्पिका है, उस पूरे manuscript का एक जिस्ट हो गया, ये मिल सकता है हमें, ठीक है। Description part, description part is the most important part and the last part of the documentation procedure. उसमें क्या होता है कि डिस्क्रिप्शन पार्ट में हम क्या करते हैं कि जैसे कि मैं, मैं गया हूँ अगर documentation करने के लिए, मेरे उस documentation प्रोसीजर में मुझे उस manuscript में जो भी डिटेल मिला मैं उसको ऑब्वियसली लिखूंगा, क्योंकि ये तो सारे आपको एक छोटे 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 कलम में आएगा, भर दूंगा। अगर मुझे उस manuscript में कुछ ऐसे रेयर चीज़, कुछ ऐसे अलग से चीज़ मुझे मिला जिसके बारे में मुझे आगे बताना है, मैंने आपको पहले ही बताया कि एक डॉक्यूमेंटर जब एक manuscript के पास पहुंचता है तो आप समझ लीजिए कि उस manuscript का पुनर्जन्म हुआ। 500-600 साल पहले उस manuscript तक, मतलब वो डॉक्यूमेंटर जब तक उसके पास नहीं पहुंचा, जब से वो ऑथर ने लिखा था उसके बाद से उस manuscript को किसी ने छुआ ही नहीं था, राइट। जब एक डॉक्यूमेंटर पहुंचता है तभी जाके उसका फिर से उसके बारे में लोग जानते हैं या वो ऑनलाइन प्रोसीजर में आता है। तो उसी के तहत उसने क्या किया कि अपने डिटेल भरना मैंडेटरी है, हमने इसको मैंडेटरी इसीलिए रखा हुआ है कि मैंडेटरी है, और अपना ओपिनियन वो दे, उससे आगे चल के रिसर्चर्स को काम आए।